इन 2021 में अगर आप लैप्टाव सर्च रड़ कर रहे हैं अगर आपका विलेड़ 50,000 है यह में बिडिय श्पैशली मैं आपके लिए करहों बहुत लोड़ेड लैप्टाव में बताऊंगो जिस पर आप वीडियो एटिंग भी कर सकोगे, गेमिंग भी कर सकोगे, अज़ा क्र कर स ओगे, अज़ा developer भी काम कर सा ओगे, प्लस भी अगर आपको office पर के लिए है, आपके लिए हद भी भी best होने वाले हैं वहué, अगर आपको एशा students के लिए चाहिए, अगर आप पड़ते हो पढ़ाते हो आपक लिए best होने वाले, तो start करते हैं सी भी बात करते है नंबर फो की नंबर फो की बात करो नंबर फो पर यार मैंने रखा MI Horizon को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले इसके price range की बात करते हैं आपको 51,000 के budget में MI Horizon देखने को मल जाता है अगर इस laptop की बात करो इसका display इसका trackpad बहुत जादा सही है and build quality भी बहुत अगरी मल जाते है तो अगर आपने normal setting पर gaming करने है जहां फिर अगर आपने 1080p पर यार अगर आपने video editing करने है आप सभी के लिए यह laptop पर फेक्ट डील हो सकता है प्लस आपको full HD प्लस इसके साथ जो है web camera free देखने को मिल जाते हैं तो अगर आप अपने online classes लगान इसका minus point यह देखने को मिलता कि आपको RAM expandable करने का option नहीं मिलता so that's why मैंने इसको number 5 पर रखा और कोई भी reason नहीं देखने को मिलता वैसे as a specification के according दिखा दे यह laptop पूरा तगरा देखने को मिल जाता है अगर आपको 8GB RAM बहुत है ना तो बही मैं आपको recommend सीधा करता हूँ my horizon आपके लिए perfect deal हो सकता है trusted brand है top brand में से आता है किसी और laptop के और जाने की जूरूत नहीं है आप इस laptop के और जा सकते हो तो यह laptop के बारे में तो मैंने आपको बता दिया मैं अभी थोड़ा से आपको deeply बता देता हूँ इसके main specification की बात कर लेते हैं तो display की बात करूँ आपको 14-inch full HD plus display मिल जाती है जो कि anti-glare display प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है प्लस आपको 512GB SST देखने को मिल जाती ग्राफिक कार्ट की बात करूँ आपको NVIDIA MX3502GB देखने को मिल जाता है अप्रेश सिस्टम की बातों को Windows 10 मिल जा जाता है अगर इसका expandable करने का RAM को option मिल जाता ना अगर 12GB मिल जाता है तो इसको यार मैं number 2 पर ही रखता because build quality display की quality उसके बाद इसकी जो battery backup है वो बहुत ज्यादा तग्रा देखने को मिल जाता है जो कि इस budget range में आपको किसी laptop में नहीं देखने को मिल जाता है तो यार इसका minus point भी है लेकिन इसके plus point भी देखने को मिल जाता है तो आपके जो specification है जो आपको चाहिए उसके में set जाता है इसके color बगारा बहुत प्यार है प्लस ये light weight है ठीक अगर आपने कहीं पर भी ली कर जाना जाते हो अगर आप as a traveling जादा करते हो एक जगह से दूसरी जगह ज़्यादा shift होते हो तो ये laptop आपके लिए जादा बहुत जादा से होने वाला है उसके बाद अगर मैं इस के specification की बात करूँ आपको 2020 model देखने को मिलेगा जो की एक plus point देखने को मिल जाता है उसके बाद आपको i3 देखने को मिलेगा 11th generation के साथ आपको 8GB RAM मिल जाते है जो कि आप 16GB तक expandable कर जाते हो प्लस आपको fingerprint भी देखने को मिल जाता है SSD देखने को मिलेगा ये तीन कलर से में specification की तो यह display की बातों को 15.16 full HD display मिल जाती जो की 16 refresh के साथ प्रसेसर की बातों को i3 11th generation के साथ देखने हो मिलता तो यार इसमें आपको लेट टेस्ट प्रसेसर मिल जाता है अगर इस budget range की बात करूँ आपको 41 या 42,000 के budget में ये laptop देखने हो बल जाते हो वही अगर आपका प् अब बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है अपकर आपको 16GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने हो मिल जाती ग्राफिक कार्ड की बात करूँ आपको इंटिग्रेटरी ग्राफिक कार्ड मिल जाता है मैं आपको प्राइस की बात करूँ आपको पहले भी बता दिया कि आपको 41,000 के budget म Asus Vivobook Ultra 15 देखने को मिल जाता है तो यार main specification मैंने आपको बता दिया Asus Vivobook Ultra 15 के तो यार मैं पहले सबसे पहले आपको sorry बोल देना जाता हूँ पहले मैंने Asus Zenbook I think कहा दिया मुझे याद नहीं है लेकिन Vivobook है Asus Vivobook Ultra 15 ये laptop बहुत जादा से है Number 2 की बात करूँ है Number 2 पर मैंने रखा Asus Spire 5 को अगर इस laptop की बात करूँ सबसे पहले से के budget range की बात करते हैं आपको 45,000 के budget में Asus Spire 5 देखने को मिल जाता आपको laptop ये पसंद आने वाला है बिकरस इसके specification आपको पूरे loaded मिल जाते हैं आपको ये laptop बहुत पसंद आने वाला है आपको i5 10th generation के साथ मिल जाते है 8GB RAM मिल जाते हैं जिसको आप upgrade कर सकते हैं प्लस आपको 2GB Graphic Card देखने को मिल जाते है तो मैं आपको main specification की बात करी लेता हूँ यार ऐसे मैं कितना आपको बताऊं का ठीक है आपक 3502GB मिल जाते हैं उप्रेणी जस्तों की बात में विंटो टैम मिल जाते है बेंटरी की बातों को 8 आपस का बेंटरी लाइफ परवाइड कर देता है प्राइस की बात को आपको 45,000 के बज़ेट में इससर इस्पायर 5 देखने को मिल जाते हैं तो यहर में स्पेस्लिकेशन में आपको बता दिये इससर इस्पायर 5 के भी यह लैपटाव पूरा लोड़िड देखने को मिल जाते हैं तो अगर अपनी वीडियो एटिंग करने हैं नार्मल साइटिंग पर गिमिंग करना चाते हैं अगर आप सब्सक्राव पर पर मैंने रखा है इससर इसपायर 7 को तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाते हूँ आज हम बात करने हैं 50,000 के पड़िड की लेकिन अगर आप थोड़ा सा अक्ष्टा पे कर सकते हो तो आपको मैं कहना चाते हूँ आप इस लेप्टाप के और जा सकते हो विकाज आपको स्पैस्फिकेशन बहुत अगरे देखनी को मिल जाते है मैं आपको कहा देना चाते हूँ अगर आपनी वीडियो एट्टिंग करनी है उसके पाद मतलब अगरे आप झाये भी ट्राइ करना चाते हूं आपके लिए लेप्टाप बैस्ट इल हो सकते है प्लस बैस अगर आपने गीमिंग करना उसके साथ साथ अगर आपन्mar एज लेप्टॉप कररना आपके लिए बैस्ट डील होने वाला है मैं specification बता रहता हूं आपको पता चाल जागा डिस्प्ले की बात करूं आपको 15.6 फुल एश्टी प्लस दिस्प्ले मिल जाती है जो कि 16 रिफ्रेश्ट के साथ आती है प्रसासर की बातों को अब 32GB तक expandable कर सकते हैं तो अगर अपने प्रीमियर प्रोब यूज करना है उसके बाद भी अगर आपने हाई सैटिंग पर गेमिंग करने हैं आप आप आपको 32GB रैम तक expandable करने का option मिल जाता है आई 5 मिल जाता है 4GB ग्राफिक कार मिल जाता है यही चीज तो चाहिए होते है प्लस आपको विंटो टैम मिल जाता है फिंगर प्रिंट वगार आपको देखने को मल जाएंगे जो की privacy के लिए तगड़े होते हैं ठीक है बैंटरी की बाद करों आपक के लिंक मैंने परवाड की है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जांगे आप उनको चाहूड कर लाना आपके लिए ब्यास दील हो सकते है तो यारब भी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है खता हूँ अगर आपको मेरी वीडियो चले भी यार वीडियो को लाइक कर दना प्मेंट कर दना शियर कर दना दोस्तों को बेद दना उनको भी चानल को करते सब्सक्राइब वीडियो को करते लाइक इंस्टाग्राम पर फॉल्व लिंक को बगारा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएको स्कोच आउट करते हैं मेरी कर दो थैका आगजलता हैं में इंक को बढे हैं,My तोस नहाची बचला में वाज़्ा,마रा,क्षाद करती हैं